अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ सादा silai machine से embroidery करना। मैं इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए चार नलकियाँ यूज़ कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो तीन भी कर सकते हैं। ये मैं चारों नलकियों के धागे एक साथ लपेट रही हूँ। डिज़ाइन तैयार करने के लिए मुझे जितना धागा चाहिए उतना मैंने फिरकी के ऊपर लपेट लिया है। सिलाई लगाने के लिए हम आम नलकी का ही इस्तेमाल करेंगे। ये अब मैं सुई की मदद से नीचे वाला धागा जो है वो फिरकी का ऊपर कर लूँगी। ये अब मैं धागे को पीछे को कर दूँगी ताकि हम जो शुरू से सिलाई लगाएंगे धागा इकट्ठा ना हो और शुरू से सिलाई नीट लगे। अब ये मैं गले के अंदर की तरफ बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा रही हूँ। ये देखें, अब जो मैं दूसरी सिलाई लगाऊंगी वो एक पैर के फासले पे लगाऊंगी। ठीक इसी तरह तीसरी सिलाई लगा लूँगी, वो भी एक पैर के फासले पे सिलाई लग जाएगी। ये देखें, सिलाई लगाते हुए आपने ख्याल रखना है जो आपने पहले सिलाई लगाई है पैर का फासला उसको मद्देनज़र रख के लगाएं। ये अब मैं दूसरी तरफ से सिलाई लगाना शुरू कर रही हूँ। इसको भी मैं किनारे से बिल्कुल एंड पे सिलाई लगाऊंगी। ठीक इसी तरह से पैर के फासले पे दूसरी सिलाई लगा दूंगी। ये अब मैं तीसरी सिलाई लगा रही हूँ। ये अब इसे मैं प्रेस कर लूँगी और ये जो दरमियान में स्पेस छोड़ी थी ना उधर मैं एक एक करके शीशा लगा दूँगी। ये देखें, अब हम इक्वल फासला रख के यू एच यू या सुई की मदद से शीशों को अटैच कर देंगे। ये देखें, ये मैं करीब से दिखा रही हूँ। इन सिलाइयों की मदद से हम अपने ड्रेसेस को डिफरेंट स्टाइल में खूबसूरत बना सकते हैं। ओके जी, अब मुझे दीजिए इजाज़त। अब आपसे मुलाकात होगी मेरी नई वीडियो के साथ।